हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vimlesh Yadav और मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने अभी अनअकैडमी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया है तो इंस्टॉल कर लीजिए, जहाँ पे मेरी फ्री क्लासेस भी चलती हैं, जहाँ पे मेरी पेड क्लासेस भी चलती है। तो फ्री क्लासेस भी आप रेगुलर दे सकते हैं एवरी डे एसएससी में, रेलवे में, जितने भी आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन आ रहे हैं, सारे सेक्शंस के लिए मैं आपको फ्री क्लासेस वहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ। करना सिर्फ इतना है आपको कि अनअकैडमी का एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है और वहां पे आपको कोड टाइप करना है Vimlesh at the rate fourteen. Vimlesh मेरा नाम है, एट the rate जो है स्पेशल कैरेक्टर हो जाएगा और वन फोर डिजिट हो जाएगा, जिससे आप फ्री क्लास है जो बिल्कुल फ्री है, बिना किसी पैसे लगाए जो वीडियोस मिलेंगी वो आप जाकर के वहां पे देख सकते हैं बिल्कुल फ्री अनअकैडमी के एप्लीकेशन पे। उसके अलावा दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है, जो वीडियो प्रेजेंट करी जा रही है आपको SIKSHA CITY पे, तो वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। चलिए वीडियो देखते हैं।
पहला प्रश्न हमारा है, नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व आपको बताना है निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो जो नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है यह आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश में, यानी ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। आंध्र प्रदेश में स्थित है यह टाइगर रिजर्व जिसका नाम है नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, तथा यह भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व भी है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व भी यही है, नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। एक चीज़ और आप ध्यान दीजिएगा, हाल ही में जो टाइगर सेंसस पब्लिश किया गया था, टाइगरों का मतलब बाघों की जो जनसंख्या का जनसंख्या की गणना की गई थी हाल ही में, उसके अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा टाइगर हैं मिलेंगे आपको, तो मध्य प्रदेश इसमें टॉप पे। टोटल मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या मिलेगी आपको 526, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक बाघ आपको मिलेंगे। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपको मिलेगा कर्नाटक, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि वर्तमान समय में भारत के किस राज्य में सबसे अधिक बाघ पाए जाएंगे, तो इसका राइट आंसर आपको मिलेगा मध्य प्रदेश में, और दूसरे नंबर पे आपको मिलेगा कर्नाटक बाघों की संख्या के मामले में, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। ये लेटेस्ट करंट का प्रश्न जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न हमारा है, द्रोणाचार्य पुरस्कार क्यों दिया जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार क्यों दिया जाता है? तो कोच को उनकी कड़ी मेहनत के लिए जो है द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, दिए गए विकल्पों में से कौन सी नदी गंगा की बाईं तट की सहायक नदी, यानी कि आपको बताना है कि इन चार नदियों में से कौन सी नदी है जो बाईं ओर से गंगा में आके मिलती है। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो इसका राइट आंसर आपको मिलेगा महानदी, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। जो महानदी है यह बाईं ओर से आके गंगा में मिल जाती है, तो आप इसे याद रखिएगा। वहीं यमुना कहाँ पे आके गंगा मिलती है? तो प्रयागराज में जो है यमुना आके गंगा में मिल जाती है, तथा जो यमुना है यह गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी भी है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा।
अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अनुच्छेद 17 का संबंध निम्नलिखित में से किस फंडामेंटल राइट से यानी कि मौलिक कर्तव्य से संबंध संबंधित, किस मौलिक कर्तव्य से संबंधित है यह आर्टिकल? आर्टिकल 17 काफी इंपॉर्टेंट यह आर्टिकल है, लगातार एग्जाम में पूछा जाता है। तो आर्टिकल 17 का संबंध किस फंडामेंटल राइट से है? तो समानता के अधिकार के अंतर्गत आता है आपका आर्टिकल 17। तो आप इसे याद रखिएगा। टोटल राइट टू जो राइट टू जो इक्वलिटी है, जो समानता का अधिकार है, इसमें टोटल चार आर्टिकल को सम्मिलित किया गया। कौन कौन से फंडामेंटल राइट इसमें है? तो एक हो गया विधि के समक्ष समानता, आर्टिकल 14 हो गया। उसके बाद आपका आर्टिकल 15 क्या कहता है? आर्टिकल 15 आपका कहता है धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर किसी के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। और आर्टिकल 16 क्या कहता है? तो आर्टिकल 16 आपका कहता है कि लोक नियोजन के विषय में अवसर की सबको समान समानता दी जाएगी। वहीं आर्टिकल 17 क्या कहता है? यह अनटचेबल अनटचेबिलिटी का अंत करता है, यानी कि अस्पृश्यता का जो है उन्मूलन करता है आर्टिकल 17। तो इसे भी आप याद रखिएगा। वहीं आर्टिकल 18 के अंतर्गत इसको सम्मिलित किया गया है, तो अनुच्छेद 18 के अंतर्गत सम्मिलित किया गया किसको? तो उपाधियों का अंत। तो इसे भी आप याद रखिएगा। जो समानता का अधिकार है इसमें जो है 14 से लेके अनुच्छेद 18 तक यह समानता का अधिकार है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। वहीं स्वतंत्रता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है? तो आर्टिकल जो है 19 से लेके आर्टिकल 22 तक आपको मिलेगा स्वतंत्रता का अधिकार, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किसकी आत्मकथा का नाम एस एज अगेंस्ट ऑड है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो यह किसकी आत्मकथा है? तो यह आत्मकथा है सानिया मिर्जा की, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है, सानिया मिर्जा की यह आत्मकथा है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, रोवर्स कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो रोवर्स कप का संबंध आपको किस खेल से मिलेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फुटबॉल, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है, फुटबॉल। तथा फुटबॉल की सबसे जो सर्वोच्च गवर्निंग बॉडी उसको हम क्या कहते हैं? फीफा। आप याद रखिएगा, फीफा जो है फुटबॉल की सबसे गवर सर्वोच्च गवर्निंग संस्था, जैसे क्रिकेट की सबसे उच्च संस्था को हम आईसीसी कहते हैं, उसी प्रकार जो है फुटबॉल की जो सबसे उच्च संस्था है जो फुटबॉल को गवर्न करती है उसको कहते हैं हम फीफा। फीफा का हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? तो स्विट्जरलैंड का जो ज्यूरिख शहर है यहीं पे आपको फीफा का हेडक्वार्टर मिलेगा। तथा फीफा का जो वर्ल्ड कप है 2022 में कहाँ खेला जाएगा? तो कतर में। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, फीफा का जो वर्ल्ड कप है यह 2022 में कतर में खेला जाएगा, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का संबंध किस अनुच्छेद से है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न।
तो यूनिफॉर्म सिविल जो कोड है इसका संबंध किस अनुच्छेद से है? तो आर्टिकल 44 यानी अनुच्छेद जो है आपका 44 जो है इसका संबंध किससे मिलेगा? तो यूनिफॉर्म सिविल कोड से। तथा आर्टिकल 44 को किसके अंतर्गत रखा गया है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो हमारे हैं उसके अंतर्गत जो है आर्टिकल 44 को रखा गया, यानी कि डीपीएसपी जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, डीपीएसपी के अंतर्गत जो है रखा गया है आर्टिकल 44। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, जो हमारे देश के राष्ट्रपति होते हैं वे किसको अपना इस्तीफा देते हैं? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो भारत के राष्ट्रपति किसको अपना इस्तीफा देते हैं? तो उपराष्ट्रपति को, यानी ऑप्शन जो ए है इसका बिल्कुल सही है। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वे अपना इस्तीफा जो है उपराष्ट्रपति को देते हैं, तो ऑप्शन जो इसका ए है बिल्कुल सही है। वहीं हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति होते हैं वे, वे किसको अपना इस्तीफा देते हैं? तो हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति होते हैं ये राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा देते हैं। तो इसे आप याद देखिएगा, राष्ट्रपति अपना इस्तीफा उपराष्ट्रपति को देते हैं और उपराष्ट्रपति अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को देते हैं। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। इसके साथ ही हमारे प्रधानमंत्री जो होते हैं, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वे अपना इस्तीफा किसको देते हैं? तो वे भी अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को देते हैं। इसके साथ ही हमारे देश के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं, हमारे देश के जो chief India chief justice of India होते हैं, वे किसको अपना इस्तीफा देते हैं? तो वे भी जो है राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा देते हैं। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर आपको मिलेगा छत्रपति शिवाजी, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, सेंट जॉर्ज फोर्ट जो है उसकी स्थापना ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा किस जगह की गई थी? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो जो Saint Fort Saint George George था, इसकी जो स्थापना है यह ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा कहाँ की गई थी? तो मद्रास में, यानी इसका राइट आंसर आपको मिलेगा मद्रास, यानी कि सेंट जॉर्ज फोर्ट जो था यह ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा मद्रास में बनाया गया था। इसके साथ कलकत्ता में भी एक किला बनाया गया था, उस किले का क्या नाम था? तो कलकत्ता में जो किला बनाया गया था उसका नाम था फोर्ट विलियम। तो दोनों आपको याद रखना है। अगर फोर्ट विलियम पूछा होता तो आपका राइट आंसर हो जाता कलकत्ता, और अगर आप पूछा एक प्रश्न में सेंट जॉर्ज फोर्ट तो इसका आंसर हो जाएगा आपका मद्रास। तो दोनों आपको पता होना चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो अर्थशास्त्र का जनक कौन माना जाता है? तो एडम स्मिथ, यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। जो एडम स्मिथ हैं उनको अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है, यानी कि फादर ऑफ इकोनॉमिक्स जो है यह माना जाता है एडम स्मिथ को। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, गरीबी हटाओ का जो नारा है वह कौन सी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न।
तो वह कौन सी पंचवर्षीय योजना थी जिसके अंतर्गत गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था? तो गरीबी हटाओ का जो नारा था यह दिया गया था आपका पांचवी पंचवर्षीय योजना में, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है, पांचवी पंचवर्षीय योजना। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, नाबार्ड का, नाबार्ड की स्थापना आपको बतानी है कब की गई थी। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा हो जाएगा 12 जुलाई सन उन्नीस सौ बयासी। एग्जैक्ट डेट आपको पता होनी चाहिए, 12 जुलाई सन उन्नीस सौ बयासी को जो है नाबार्ड की स्थापना की गई थी। तथा नाबार्ड का पूरा नाम क्या होता है, तो हिंदी में और इंग्लिश में मैं आपको दोनों बताऊंगा, दोनों आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नाबार्ड का जो पूरा नाम होता है हिंदी में पहले बता रहा हूँ, तो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, हिंदी में आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नाबार्ड का पूरा नाम होता है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक तथा इसको इंग्लिश में बोलते हैं national bank for agriculture and rural development. तो इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए। तथा नाबार्ड के का जो मुख्यालय आपको कहाँ पे मिलेगा, तो नाबार्ड का मुख्यालय आपको मिलेगा मुंबई में। तथा वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है, तो वर्तमान में जो नाबार्ड है इसके अध्यक्ष आपको मिलेंगे चिंतला गोविंदा राजुलू। इनका नाम आप नोट डाउन कर लीजिए, सुपर इंपॉर्टेंट है, चिंतला गोविंदा और लास्ट में आपका हो जाएगा राजुलू। तो ये कौन है, तो वर्तमान में ये हैं नाबार्ड के चेयरमैन। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, भारत में जो प्रथम नियमित जनगणना है किस वर्ष शुरू की गई? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, भारत में जनगणना की जो शुरुआत थी यह पहली बार कब की गई थी? तो भारत में जनगणना की जो शुरुआत थी यह अठारह सौ बहत्तर में की गई थी लॉर्ड मेयो के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड मेयो के द्वारा जो है जनगणना की भारत में शुरुआत की गई थी अठारह सौ बहत्तर में। परंतु भारत में जो नियमित जनगणना थी यह शुरू हुई थी अठारह सौ इक्यासी से। किसके द्वारा? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा। उस समय हमारे वायसराय थे लॉर्ड रिपन। तो लॉर्ड रिपन ने ही जो है भारत में प्रथम नियमित जनगणना की शुरुआत की थी। तो दोनों आपको पता होना चाहिए। अगर सिर्फ पूछे कि भारत में जनगणना की शुरुआत कब की गई थी तो अठारह सौ बहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसने की थी? लॉर्ड मेयो ने की थी। परंतु अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि भारत में प्रथम नियमित जनगणना यानी कि सुचारू रूप से जो जनगणना की शुरुआत थी वह कब की गई, तो अठारह सौ इक्यासी से किसने की थी? तो लॉर्ड रिपन ने। तो ये दोनों आपको पता होना चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है वी ए एन यानी कि वैन का आपको पूरा नाम बताना है। तो वैन का पूरा नाम आपका हो जाएगा वाइड एरिया नेटवर्क, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, वाइड एरिया नेटवर्क। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है वीपीएन का पूरा नाम को आपको बताना है।
तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा वीपीएन का? तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क यहाँ पे होता है। क्या होता है? तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क इसका पूरा नाम हो जाएगा वीपीएन का। नोट डाउन कर लीजिएगा, वी से वर्चुअल, पी से प्राइवेट, एन से नेटवर्क, यानी वीपीएन का यह पूरा नाम हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है लेग बिफोर विकेट यानी कि एलबीडब्ल्यू शब्द का संबंध किस खेल से है? I hope इसका जवाब सभी लोग देंगे। तो एलबीडब्ल्यू का संबंध होता है क्रिकेट से, यानी ऑप्शन जो इसका ए है बिल्कुल सही है। तथा अगला क्रिकेट विश्व कप आईसीसी का पुरुषों का कहाँ पे खेला जाएगा? तो 2023 में यह खेला जाएगा भारत में। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, पद्मनाभा स्वामी मंदिर किस राज्य में स्थित है? यह काफ़ी चर्चा में था, इसलिए मैंने इस प्रश्न को इस वीडियो में सम्मिलित किया हुआ है। करंट अफेयर्स के रूप में यह आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो पद्मनाभा स्वामी मंदिर आपको मिलेगा केरल में, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है, केरल। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, ब्रिक्स जो पाँच देशों का समूह है, ब्रिक्स आप याद रखिएगा, ब्रिक्स जो है यह पाँच देशों का समूह है। इसमें आपको बताना है सी से कौन सा देश होगा। तो सी से आपका देश होता है चाइना। आपको पाँचों देश में बताता हूँ, बी से आपका ब्राजील हो गया, आर से रसिया हो गया, आई से इंडिया हो गया, सी से चाइना हो गया और एस से हो गया आपका साउथ अफ्रीका। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, उत्तोलक का सिद्धांत इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? तो उत्तोलक के सिद्धांत की जो खोज है यह किसके द्वारा की गई थी? तो आर्किमिडीज के द्वारा, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, आर्किमिडीज। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, गाजर का जो रंग होता है वह किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो गाजर का जो रंग होता है यह किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो कैरोटीन, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, कैरोटीन। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, पौधे में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? तो पौधे में जो जल का परिवहन होता है यह किसके माध्यम से होता है? तो जाइलम, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, जाइलम। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, इंसुलिन एक हार्मोन है जो निम्न में से किस बीमारी से पीड़ित लोगों को दिया जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो इंसुलिन जो होता है वह किस बीमारी से पीड़ित लोगों को दिया जाता है? तो इंसुलिन जो है यह दिया जाता है मधुमेह से पीड़ित लोगों को। तो आप इसे याद रखिएगा, मधुमेह से जो व्यक्ति पीड़ित होते हैं उनको इंसुलिन दिया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, मधुमेह को हम इंग्लिश में कहते हैं डायबिटीज। क्या कहते हैं? मधुमेह को इंग्लिश में कहा जाता है डायबिटीज। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, पूरी दुनिया में फैलने वाली बीमारी को हम क्या कहते हैं?
तो जो बीमारी पूरी दुनिया में फैल जाती है उसको हम कहते हैं एपिडेमिक, यानी महामारी, यानी ऑप्शन जो ए है इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, बीसीजी का जो टीका लगाया जाता है इसमें आपको जी का पूरा नाम बताना है कि जी से मतलब क्या होता है बीसीजी के टीके में। तो सबसे पहला ये बीसीजी का पूरा नाम जानते हैं, तो बी से बैक्सिलस हो जाएगा, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। बी फॉर आपका होता है B A C I double L U S, bacillus हो जाएगा। उसके बाद आपका सी से होता है कलमाइटी, क्या होता है C A L M E double T E, Calmette. और जी से आपका हो जाता है ग्यूरिन, क्या होता है जी से आपका हो जाता है ग्यूरिन। तो इस प्रकार जी का पूरा नाम हो जाएगा, जी का नाम हो जाएगा ग्यूरिन, यानी बीसीजी का पूरा नाम हो गया बैक्सिलस कालमाइटी ग्यूरिन। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्न में से कौन सी जो कौन सी संस्था जो 2019 में अपनी स्थापना की सौवीं वर्षगांठ मना रही है, मतलब मनाई है? तो वह कौन सी संस्था है जिसके द्वारा उन्नीस सौ मतलब 2019 में उसने अपनी स्थापना की सौवीं वर्षगांठ मनाई? तो यह संस्था है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है, इसने 2019 में अपनी स्थापना की सौवीं वर्षगांठ मनाई। तो आप इसे याद रखिएगा, आईएलओ की जो स्थापना है यह 1919 में की गई थी, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा इसने 2019 में अपनी स्थापना के जो है सौवीं वर्षगांठ मनाई है। तथा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय आपको मिलेगा जिनेवा शहर में, स्विट्जरलैंड का एक शहर है जिनेवा, यहीं पे आपको मिलेगा आईएलओ का मुख्यालय। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस देश ने अपनी राजधानी का नाम अपने पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर रखा, यानी कि अपने पूर्व राष्ट्रपति के सम्मान में जो है किस देश ने अपनी राजधानी का नाम रखा है? तो सबसे पहले इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की राजधानी थी अस्ताना, परंतु इसने अपनी राजधानी का नाम पलट के कर दिया है नूर सुल्तान। क्या है? तो नूर सुल्तान जो है इस देश की नई राजधानी है तथा यह इस देश के पूर्व राष्ट्रपति का नाम था नूर सुल्तान। इन्हीं के सम्मान में जो है इसने अपने देश की राजधानी का नाम रख दिया है नूर सुल्तान। तो इसका राइट आंसर आपको मिलेगा कजाकिस्तान। अगला इंपॉर्टेंट है, विश्व दलहन दिवस किस मतलब पहली बार कब मना, मतलब विश्व दलहन दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो जो विश्व दलहन दिवस है यह मनाया जाता है 10 फरवरी के दिन, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है। विश्व दलहन दिवस जो है 10 फरवरी के दिन मनाया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2020 जो मनाया गया उसका थीम आपको बताना है।
तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया कब जाता है। तो प्रतिवर्ष 8 मार्च के दिन जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तथा इस बार का 2020 का थीम क्या रखा गया था? तो इसका थीम था I am generation equality realising women's right. इस बार का थीम था 2020 का, यह अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का। और 2019 का थीम क्या था? तो 2019 का थीम था think equal build smart innovate for change, यह 2019 का थीम था। और इसके नीचे जो ऑप्शन बी हमारा है यह 2020 का थीम था अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का। तो दोनों आपको पता होना चाहिए। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, भारत का जो पहला राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान है कहाँ स्थापित किया गया है? तो भारत का जो पहला राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान है यह स्थापित किया गया है उड़ीसा में, यानी ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है। उड़ीसा में भारत का पहला जो है राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान स्थापित किया गया है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा उड़ीसा। तो पहला आज का प्रश्न हमारा है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आज का है, आपको बताना है कि इक्यानवेवां अकादमी पुरस्कार, जिसको हम ऑस्कर पुरस्कार के भी नाम से जानते हैं, आप याद रखिएगा, आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा। तो जो अकादमी पुरस्कार होते हैं इनको ऑस्कर अवार्ड के नाम से भी हम जानते हैं, तो आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा एग्जाम में कि अकादमी पुरस्कार क्या होता है। तो ऑस्कर पुरस्कार को ही हम अकादमी पुरस्कार कहते हैं। तो आपको बताना है कि 2019 का जो ऑस्कर पुरस्कार था उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म यानी कि बेस्ट फिल्म का जो खिताब था वह किसे दिया गया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो 2019 के जो अकादमी पुरस्कार वितरित किए गए थे उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म यानी कि बेस्ट फिल्म का खिताब दिया गया था ग्रीन बुक को, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है, ग्रीन बुक को जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म, फिल्म का खिताब दिया गया था। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। वहीं 2019 के ऑस्कर पुरस्कार में अगर हम बेस्ट एक्टर की बात करें यानी कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब दिया गया था रामी मालेक को, ये भी नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद अगर हम सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें तो जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री थी वो थी ओलिविया कॉलमैन। क्या नाम था इनका? ओलिविया कॉलमैन। तो ये तीनों प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 2019 का जो ऑस्कर पुरस्कार वितरित किया गया था उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब दिया गया था ग्रीन बुक को, बेस्ट एक्टर का खिताब दिया गया था रामी मालेक को और बेस्ट एक्ट्रेस यानी कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब दिया गया था ओलिविया कॉलमैन को। तो ये तीनों आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, आईसीसी यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद जो है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में आईसीसी कहते हैं, आईसीसी का हेडक्वार्टर आपको बताना है कहाँ मिलेगा।
तो आईसीसी का हेडक्वार्टर मिलेगा दुबई शहर है, कहाँ का? तो संयुक्त अरब अमीरात का शहर एक है दुबई, इस यहीं पे मिलेगा आपको आईसीसी का हेडक्वार्टर। तो आप इसे याद रखिएगा। दो चार फैक्ट मैं आपको बताता हूँ आईसीसी से जुड़े जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप नोट डाउन कर लीजिएगा। सबसे पहले आईसीसी की स्थापना कब की गई थी? 1909 ईस्वी में। आईसीसी का हेडक्वार्टर मैंने आपको जैसा कि बताया दुबई में मिलेगा। दुबई शहर कहाँ पे आपको मिलेगा? तो संयुक्त अरब अमीरात में मिलेगा। उसके बाद आईसीसी के प्रेजेंट टाइम में सीईओ कौन है? तो मनु साहनी। कौन है? मनु साहनी जो हैं ये वर्तमान में सीईओ हैं आईसीसी के। और आईसीसी के प्रेजेंट टाइम में अंतरिम सीईओ कौन है? सॉरी, अंतरिम अध्यक्ष कौन है? यहाँ पे अंतरिम यानी कि इन इंटरिम यहाँ पे चेयरमैन की बात हो रही है, यानी कि अंतरिम जो अध्यक्ष वो हैं इमरान ख्वाजा। आप ध्यान दीजिएगा अभी तक इसके कोई अध्यक्ष नहीं है, बस अंतरिम अध्यक्ष बनाए गए, इनका नाम है इमरान ख्वाजा। इससे पहले जो शशांक मनोहर थे ये आईसीसी के चेयरमैन थे, परंतु इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, तो अभी तक अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं की गई है। तो अध्यक्ष के स्थान पे अभी अंतरिम अध्यक्ष ही चले आ रहे हैं। तो अंतरिम अध्यक्ष जो प्रेजेंट टाइम में आईसीसी के बनाए गए हैं वे बनाए गए हैं इमरान ख्वाजा, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद कुछ आईसीसी टूर्नामेंट की अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले बात आता है आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप की। तो 2019 का जो आईसीसी क्रिकेट विश्व कप हुआ था इसका आयोजन किया गया था इंग्लैंड और वेल्स दो शहरों में, मतलब इंग्लैंड और वेल्स इन दो जगहों पे आयोजित किया गया था 2019 का क्रिकेट विश्व कप। तथा इसको जीता किसने था? तो फाइनल में न्यूजीलैंड को हरा के इंग्लैंड ने 2019 का क्रिकेट विश्व कप जीत लिया था। और 2023 का जो अगला विश्व कप होगा यह कहाँ पे होगा? तो हमारे प्यारे देश भारत में आयोजित किया जाएगा 2019 का एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप। तो इतनी सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए आईसीसी से रिलेटेड। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, हाल ही में किस देश को पहली बार संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में नियुक्त किया गया? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद को हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं यूनाइटेड नेशन एच आर सी, यानी कि U N H R C इसको शॉर्ट फॉर्म बोलते हैं। तो हाल ही में पहली बार कौन सा देश इसमें सम्मिलित हुआ है? तो आइसलैंड, यानी ऑप्शन यहाँ पे बी बिल्कुल सही है, U N H R C में सम्मिलित हुआ है आइसलैंड हाल ही में। अब U N H R C की यहाँ पे बात हो रही है तो सबसे पहले इसका हेडक्वार्टर आपके दिमाग में होना चाहिए। जितनी भी प्रमुख संस्थाएं होती हैं यूनाइटेड नेशंस की, उनका हेडक्वार्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए होता है, क्योंकि लगातार इनके हेडक्वार्टर्स एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट संस्थाएं अगर यूनाइटेड नेशंस की हैं तो उनका हेडक्वार्टर आप अपने जबान पे रखा करिए। तो आइए बात कर लेते हैं यूनाइटेड नेशन जो है इसका ह्यूमन राइट्स कमीशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? तो इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा जिनेवा, स्विट्जरलैंड का एक शहर है जिनेवा, यहीं पे आपको मिलेगा U N H R C का हेडक्वार्टर। इसकी स्थापना की गई थी 24 दिसंबर 1950 को। कब?
तो 24 दिसंबर 1950 को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की स्थापना की गई थी। तथा वर्तमान में इसके प्रमुख कौन है? तो इसके प्रमुख वर्तमान में है फिलिपो ग्रांडे। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ F I L I double P O Filippo G R A N D I. तो फिलिपो ग्रांडी जो हैं ये वर्तमान में U N H R C के प्रमुख हैं, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्नलिखित में से किसे सियोल शांति पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो सियोल शांति पुरस्कार 2018 किसे दिया गया? तो नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, 2019 का जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन था यह कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर है जापान। जापान का एक शहर है ओसाका। आप याद रखिएगा, जापान का एक शहर है ओसाका, यहीं पे आयोजित किया गया था 2019 का जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। और 2020 का अभी आयोजित किया जाएगा कहाँ पे? सऊदी अरब में 2020 का, और इटली में आयोजित किया जाएगा 2021 का जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, और भारत में आयोजित किया जाएगा 2022 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। तो ये चारों आपको पता होना चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, सातवां जो पुरुष आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप होगा इसका आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तो जो सातवां आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप होगा इसका आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तो ऑस्ट्रेलिया में। तो आप याद देखिएगा, जो सातवां महिलाओं का भी होगा वर्ल्ड कप और पुरुषों का दोनों का जो वर्ल्ड कप होगा यह ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा। यहाँ पे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की बात हो रही है तो दोनों का, पुरुषों का और महिलाओं का दोनों ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में चौबीसवीं वर्ल्ड एनर्जी कांग्रेस का आयोजन कहाँ पे किया गया? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो चौबीसवीं जो वर्ल्ड एनर्जी कांग्रेस थी 2019 की यहाँ पे बात हो रही है, तो 2019 में इसका आयोजन किया गया था अबू धाबी में। यानी राइट आंसर आपको मिलेगा ऑप्शन बी, अबू धाबी राजधानी किसकी है? संयुक्त अरब अमीरात, यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात की राजधानी है अबू धाबी। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो 24 मतलब जो वर्ल्ड एनर्जी कांग्रेस है इसका जो आयोजन है प्रत्येक तीन साल में किया जाता है, आपको पता होना चाहिए, प्रत्येक तीन साल में इसका आयोजन किया गया किया जाता है। तथा पहली बार इसको आयोजित किया गया था 1924 में। कब? तो पहली बार वर्ल्ड एनर्जी कांग्रेस का जो आयोजन है यह 1924 ईस्वी में किया गया था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा इस बार यानी कि 2019 की जो 24वीं वर्ल्ड एनर्जी समिट थी इसका जो आयोजन किया गया था इसकी थीम आपसे पूछी जा सकती है। तो इसकी थीम क्या रखी गई थी? वर्ल्ड एनर्जी कांग्रेस की दो 2019 में आयोजित की गई, सितंबर महीने में आयोजित की गई थी, आप ध्यान दीजिएगा सितंबर महीने में। तो इसकी थीम रखी गई थी एनर्जी फॉर प्रॉस्पेरिटी। क्या थी? Energy for प्रॉस्पेरिटी। तो ये थीम भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड एनर्जी कांग्रेस की। 2019 में इसका आयोजन किया गया था सितंबर महीने में, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है मानव मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2019 में जो है भारत का स्थान क्या था? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो 2019 में भारत का स्थान क्या था? तो एक सौ उनतीसवां था 2019 में भारत का स्थान, और 2018 में भारत का स्थान था 130वां। तो दोनों आपको पता होना चाहिए। 2018 में भारत का स्थान था 130वां और 2019 में भारत का स्थान था 129वां। किसकी यहाँ पे बात हो रही है? तो मानव विकास सूचकांक की। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम 2019 के मानव विकास सूचकांक की बात करें, इसमें पहले नंबर पर कौन कंट्री था? तो 2019 में पहले नंबर पर था नॉर्वे, उसके बाद दूसरे नंबर पर था आपका स्विट्जरलैंड, और तीसरे नंबर पर आपका था कौन सा देश? तो आयरलैंड। तो ये तीनों देश भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 2019 का जो मानव विकास सूचकांक जारी किया गया था, इसमें पहले स्थान पर था नॉर्वे, दूसरे स्थान पर था स्विट्जरलैंड, तीसरे स्थान पर था आयरलैंड, और भारत की रैंकिंग थी एक सौ उनतीसवीं। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके साथ यह जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, इसको जारी कौन करता है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसको जारी किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा, यानी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा प्रतिवर्ष एसडीआई इंडेक्स को जारी किया जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सभी जो प्रश्न एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, क्योंकि डेट और थीम जो होती है ये लगातार एग्जाम में पूछी जाती है। तो जो राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस है यह कब मनाया जाता है? तो जो राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस है यह प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो 4 मार्च इसका राइट आंसर हो जाएगा। 4 मार्च को जो है प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, अजंता और एलोरा की जो प्रसिद्ध गुफाएं हैं ये आपको किस राज्य में मिलेंगी? तो अजंता और एलोरा की गुफाएं आपको मिलेंगी महाराष्ट्र राज्य में, यानी ऑप्शन जो इसका है हमारा ए बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, नगोबा जात्रा जो त्यौहार है यह किस राज्य का एक जनजातीय त्यौहार है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो तेलंगाना इसका राइट आंसर हो जाएगा। तेलंगाना का यह एक जनजातीय त्यौहार है नगोबा जात्रा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, राष्ट्रीय विकास परिषद के प्रमुख कौन है प्रेजेंट टाइम में? तो एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, जो राष्ट्रीय विकास परिषद होती है इसके हमेशा प्रमुख होते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, तो ये आप ध्यान दीजिएगा। तथा वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो नरेंद्र मोदी जी, तो यही वर्तमान में इसके प्रमुख हैं, तो इसे आप ध्यान दीजिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, अनुच्छेद 360 का संबंध आपको बताना है कि किस आपातकाल से। आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश में जो आपातकाल है में तीन प्रकार के आपातकाल हैं। एक है हमारे देश में कौन सा आपातकाल है, पहला हो गया राष्ट्रीय आपातकाल यानी कि नेशनल इमरजेंसी, उसके बाद आता है राज्य आपात स्टेट इमरजेंसी, जिसको हम राष्ट्रपति शासन के नाम से भी जानते हैं। स्टेट इमरजेंसी को हम राष्ट्रपति शासन के नाम से भी जानते हैं। और तीसरे होता है हमारा वित्तीय आपातकाल। तो आपको बताना है कि जो वित्तीय आपातकाल, सॉरी, जो 360 अनुच्छेद, उसका संबंध किससे, तो मैंने आंसर बता दिया आपको। तो वित्तीय आपातकाल का संबंध है अनुच्छेद 360 से, और नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है तीन सौ बावन आर्टिकल के अंतर्गत। और जो राज्य मतलब स्टेट इमरजेंसी है, जो राष्ट्रपति शासन जिसको हम कहते हैं, वो आर्टिकल 356 के अंतर्गत लगाया जाता है। और वित्तीय आपातकाल आपका आर्टिकल 360 के अंतर्गत लगाया जाता है। तो तीन प्रकार की इमरजेंसी का जिक्र हमारे भारतीय संविधान में है। कौन-कौन सी? राष्ट्रीय आपातकाल, उसके बाद राष्ट्रपति शासन हो गया, और तीसरी हो गई वित्तीय वित्तीय आपातकाल यानी कि फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो तीन सौ बावन के अंतर्गत लगाया जाता है नेशनल इमरजेंसी, तीन सौ छप्पन के अंतर्गत लगाया जाता है राष्ट्रपति शासन, और अनुच्छेद 360 के अंतर्गत लगाया जाता है फाइनेंशियल इमरजेंसी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, यह जो आत्मकथा है जिसका नाम है प्लेइंग इट माई वे, यह किस क्रिकेट खिला-, खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो यह किस क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा है प्लेइंग इट माई वे? तो यह आत्मकथा आपको मिलेगी सचिन तेंदुलकर की, यानी ऑप्शन जो इसका सी है बिल्कुल सही, सचिन तेंदुलकर। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, भारत के कुल कितने राज्य हैं जो मतलब भारत के कुल कितने राज्यों से होकर जो कर्क रेखा है, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, वह गुजरती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो भारत के कुल कितने राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो भारत के कुल टोटल आठ राज्य हैं जिनसे होकर कर्क रेखा गुजरती है। तो आठ राज्य अब कौन-कौन से, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आठ राज्य हैं, पहला हो गया आपका गुजरात हो गया, उसके बाद आपका राजस्थान हो गया, उसके बाद आपका एमपी यानी कि मध्य प्रदेश हो गया, उसके बाद आपका छत्तीसगढ़ हो गया, <clears throat> उसके बाद आपका झारखंड हो गया, उसके बाद आपका वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल हो गया, उसके बाद आपका त्रिपुरा हो गया, और लास्ट में आपका बचता है मिजोरम। तो ये आपके आठ राज्य हो गए हैं जिससे होकर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, <clears throat> जो इंद्रावती टाइगर रिजर्व है निम्न में से किस राज्य में स्थित है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जो इंद्रावती टाइगर रिजर्व है यह किस राज्य में आपको मिलेगा? तो छत्तीसगढ़, यानी ऑप्शन जो इसका ए है बिल्कुल सही है, छत्तीसगढ़ में आपको मिलेगा इंद्रावती टाइगर रिजर्व। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, भारत को छोड़कर जाने वाली अंतिम यूरोपीय शक्ति कौन सी थी?
तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो इस प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पुर्तगाली। पुर्तगाली जो थे ये सबसे पहले भारत में आए थे और सबसे लास्ट में भारत को छोड़कर गए थे। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, 1961 में, 1961 में ये हैं भारत को छोड़कर गए थे। सबसे आखिरी में किस राज्य को छोड़कर गए थे? गोवा। तो इसे भी आप याद रखिएगा, सबसे आखिरी में गोवा राज्य को छोड़कर पुर्तगाली गए थे भारत में 1961 ईस्वी में। तो यह यूरोपीय शक्ति थी पुर्तगाली, सबसे पहले ये आए थे भारत और सबसे लास्ट में भारत को छोड़कर गए थे। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, जो श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी इस पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके बीच हस्ताक्षर किए गए थे? तो इस पर हस्ताक्षर किए गए थे टीपू सुल्तान, जो कि मैसूर का शासक था, इसी के मध्य इसी ने मतलब जो है हस्ताक्षर किए थे इस पे। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, जो श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी इस पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और मैसूर का जो शासक था टीपू सुल्तान, उसने हस्ताक्षर किए थे। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्न में से कौन सा जो संगठन है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की गणना करता है? तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की जो गणना है यह केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी कि सीएसओ के द्वारा किया जाता है। तो राइट आंसर आपको मिलेगा सीएसओ। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, थॉमस कप का जो संबंध है वह निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो थॉमस कप का संबंध है बैडमिंटन से, यानी ऑप्शन जो इसका बी बिल्कुल सही है, बैडमिंटन। अगला जरूरी प्रश्न हमारा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है खेल से रिलेटेड, कि पंकज जो आडवाणी हैं इनका संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? जो पंकज आडवाणी का संबंध है बिलियर्ड्स से, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही बिलियर्ड्स। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, लावणी नृत्य जो है इसका संबंध किस राज्य से है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो जो लावणी नृत्य है इसका संबंध किस राज्य से है? तो महाराष्ट्र इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए महाराष्ट्र। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, ब्रह्म समाज की जो स्थापना है किसके द्वारा की गई थी? तो ब्रह्म समाज की जो स्थापना है यह की गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा, यानी ऑप्शन जो इसका बी बिल्कुल सही, राजा राम मोहन राय। इन्होंने 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। तथा राजा राम मोहन राय को क्या कहा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का जनक भी माना जाता है राजा राम मोहन राय को, तथा सती प्रथा को समाप्त करने में इनका बहुत बड़ा योगदान भी था, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। सती प्रथा को समाप्त करने में इनका बहुत बड़ा योगदान था तथा इन्हें भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। एक चीज़ और आप ध्यान दीजिएगा, जो राजा राम मोहन राय थे, इनको जो है राजा की उपाधि किसने दी थी, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो जो उस समय मुगल सम्राट था अकबर द्वितीय, आप याद देखिएगा उस समय मुगल सम्राट था अकबर द्वितीय, उसी ने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। तो इतनी सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। वहीं अगर हम दयानंद सरस्वती की बात करें तो इन्होंने 1875 ईस्वी में जगह थी मुंबई, यहीं पे जो है आर्य समाज की स्थापना की थी। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, आर्य समाज की जो स्थापना है यह की गई थी स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा 1875 में मुंबई ने। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, पंक्ति और कॉलम की पंक्ति और कॉलम को विस्थापित होने से बचाने के लिए किस चीज़ का उपयोग किया जाता है? तो पंक्ति और कॉलम को बचाने के लिए जो है किस चीज़ का उपयोग हम करते हैं, तो व्यू का, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, व्यू। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, निम्न में से किसे इंटरनल मेमोरी के नाम से भी जाना जाता, के रूप में भी जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इंटरनल मेमोरी के रूप में किसे जानते हैं हम, तो रैम को, यानी कि रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी इसका पूरा नाम होता है, इसको हम इंटरनल मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, डीएसएल कनेक्शन किस प्रकार का कनेक्शन होता है? तो सबसे पहले डीएसएल की फुल फॉर्म आप जान लीजिए। तो डीएसएल की फुल फॉर्म क्या होती है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। क्या होती है, डी से डिजिटल, एस से सब्सक्राइबर, एल से लाइन। तो यह किस प्रकार का कनेक्शन होता है, तो यह एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन होता है। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, ब्रॉडबैंड। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, काम करने की दर को क्या कहा जाता है? तो काम करने या कार्य करने की दर को हम शक्ति के रूप में जानते हैं, यानी ऑप्शन ए, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, शक्ति यानी कि पावर इसका राइट आंसर हो जाएगा, पावर। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, हवा की गति को मापा जाता है किस यंत्र की सहायता से? तो जो हवा की गति है वह एनीमोमीटर की सहायता से मापी जाती है। तो इसका राइट आंसर आपको मिलेगा एनीमोमीटर, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, एनीमोमीटर। तो दोस्तों यहाँ पे हमने टोटल 30 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर कर लिया है तथा आज हमने जो RRB NTPC और ग्रुप डी के लिए टेस्ट सीरीज चलाई है उसके भाग एक को हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। तो जल्दी मिलेंगे हम भाग 9 में, तो तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.